दोस्तों कहते हैं कि सच्चा प्यार वही होता है जो कठिन समय में भी एक दूसरे का साथ न छोड़े। लेकिन जमाना तो कुछ ऐसा हो चुका है कि आज कर लोगों के रिष्टे जितने जल्दी बनते हैं उतनी ही जल्दी तूट भी जाते हैं। हाला कि आज के इस वेडियो में हम आपको भारत के ही पांच ऐसे कपल्स के बारे में बताने वाले हैं जिन्होंने एक साथ मिलकर कठिन से कठिन परिस्थितियों का भी जमकर सामना किया और आज उनकी जोड़ियां पूरी दुनिया के लिए ही एक आदर्शमानी जाती है। दोस्तों फेमस बॉलिवोड एक्टर आयुशमान खुराना और उनकी पतनी ताहिरा कश्यप की जोड़ी को सिर्फ बॉलिवोड ही नहीं बलकि पुरे भारत के सबसे आईडियल कपल्स में शुमार किया जाता है। आयुशमान की ये प्रेम कहानी तब शुरू हुई थी जब ये दोनों बाराहमी क्लास के दोरान एक ही ट्यूशन में क्लास करने के लिए जाया करते थे। यह की ताहिरा के पिता उनको अपने एक दोस्त के यहां डिनर पर लेकर गए। और ताहिरा जब अपने पिता के दोस्त के घर पहुँची तो वह पूरी तरह से शौक डरा गई थी। क्योंकि यह घर किसी और का नहीं बलकि आयुशमान का ही था। असल में ताहिरा और आयुशमान के पिता आपस में एक दोस्त थे और यह बात इन दोनों को भी उसी दिन ही पता चली थी। और यह पहला मौका था जब इन दोनों ने पहली बार एक दूसरे से बातें की थी। अब इस मुलाकात के बाद से इन दोनों की दोस्ती शुरू हो गई और फिर कुछ दिनों में देखते ही देखते यह दोस्ती गहरे प्यार में बदल गई। और फिर इसके बाद से एक दिन सही मौका देखकर आयुश्मान ने एक डिनर डेट के दोरान ताहिरा को शादी के लिए प्रपोस कर दिया अब ताहिराया अच्छी तरह से जानती थी कि आयुश्मान एक अक्टर बनना चाहते थे जिसमें कि उनके फेल होने के भी पूरे पूरे चांसेस थे और यह सब जानते हुए भी उन्होंने सिर्फ प्यार के खातिर आयुश्मान से शादी करने के लिए हां कर दी थी जिसके ब में ताहिरा को इस बात पर पूरा यकीन था कि आयुश्मान एक ना एक दिन काम्याब जरूर होंगे इसके अलावा भी पिछले साल जब ताहिरा स्टेज वन ब्रेस्ट कैंसर से पेडित पाई गई थी तब आयुश्मान ने एक पल के लिए भी उनका साथ नहीं छोड़ा थ और दोस्तों अगर सही मायनों में देखी तो यह इनका अटूट प्यार ही था जिसके दम पर इन्होंने कैंसर जैसी गंभीर बीमारी को भी मात देती थी दोस्तों Google के CEO सुन्दर पिचाई और उनकी पत्नी अंजली की जोड़ी भी आज लोगों के लिए एक मिसाल मानी जाती है क्योंकि ये दोनों तब से एक दूसरे के साथ हैं जब इनकी financial situation काफी कमजोर हुआ करती थी दरसल कॉलेज की दिनों में सुन्दर और अंजली एक दूसरे के classmate हुआ करते थे जहां सुन्दर कॉलेज की शुरुवात से ही अंजली को पसंद करने लगे थी लेकिन उन्होंने अंजली को यह बात कॉलेज के final year में जाकर बताई और दोस्तों अंजली उस समय सुन्दर की simplicity से इतनी इंप्रेस हुई थी कि उन्होंने सुन्दर के propose करने पर तुरंत ही हां कर दी थी हलाकि कॉलेज खत्म होने के बाद से इनके लिए चीजे थोड़ी मुश्किल होनी शुरू हो गई दरसल सुन्दर अपनी आगे की पढ़ाई के लिए अमेरिका चले गए जबकि अंजली यहीं भारत में ही रह गई थी और इस दोरान लगपक 6 महिनों तक इन दोनों की एक दूसरे से बात तक नहीं हो पाई क्योंकि सुन्दर उस समय इंटरनेशनल कॉल्स तक का खर्चा नहीं उठा सकते थी और दोस्तों इसे लिए कुछ समय बाद ही अंजली भी अमेरिका शिफ्ट हो गई थी और फिर जैसे ही सुन्दर को एक सेक्योर जॉब मिली तो इन दोनों ने अपने पैरेंट्स की पर्मिशन लेकर एक दूसरे से शादी कर ली और दोस्तों आज सुन्दर अपने गूगल सीओ होने का सबसे बड़ाश्रे अपनी पतनी अंजली को ही देते हैं क्योंकि ये अंजली ही थी जिन्होंने सुन्दर को गूगल की जॉब न छोड़ने के लिए कन्वेंस किया था दोस्तों आज के जमाने के सबसे बहतरीन बॉलिवोट सिंगर कहा जाने वाले अरिजीत सिंग और उनकी पतनी कोयल की लब स्टोरी भी काफी ज़्यादा इंस्पाइरिंग है दरसल कोयल अरिजीत सिंग की पतनी होने के साथ ही उनके बचपन की दोस्त और पड़ोसी भी है और इन दोनों ने एक दूसरे को डेट करना तब शुरू किया था जब अरिजीत सिंग का नाम भारत में कोई नहीं जानता था और कुछ समय तक डेट करने के बादी इन दोनों ने साल 2014 में एक दूसरे से शादी कर ली थी दोस्तों अरजीत और कोयल के रिलेशनसिप में सबसे अहम बात यह है कि अरजीत को डेट करने से पहले ही कोयल की एक शादी हो चुकी थी और उस शादी से उन्हें एक बच्ची भी थी लेकिन अरजीत ने यह सब कुछ मालूम होते हुए भी कोयल को ना सिर्फ डेट किया बलकि उनसे शादी करके उनकी बच्ची को भी अपना लिया और यही चीज आज इस कपल को इतना ज़्यादा खास बनाती है पैसे मेडिया में यह खबर अक्सर उड़ती रहती है कि कोयल की तरह ही अरजीत की भी यह दूसरी शादी है क्योंकि उन्होंने कोयल से पहले अपने एक रियालिटी शो की को कंटेस्टेंट रूप रेखा बेनर जी से शादी की थी हाला कि आज तक यह बात कभी भी साबित नहीं हो पाई दोस्तों देश के सबसे बड़ी IT कंपनियों में शुमार की जाने वाली Infosys के फाउंडर नारायन मुर्ती और उनकी पत्नी सुधा मुर्ती को अक्सर सिंपलिसिटी की मिसाल कहा जाता है लेकिन अगर हम इनकी निजी जिन्दिगे पर नजर डालें तो पता चलता है कि इनकी सिंपलिसिटी की तरह ही इनकी लब स्टोरी भी कुछ कम इंस्पारिंग नहीं है दरसल नारायन और सुधा मुर्ती की पहली मुलाकात उनके एक mutual friend प्रसन्नाने करवाई थी और नारायन मुर्ती जब पहली बार सुधा मुर्ती से मिले तो फिर उन्हें देखते ही वह अपना दिल दे बैठे और फिर इसके बाद से इन लोगों की दोस्ती हुई और फिर एक दिन अचानक नारायन मुर्ती ने सुधा मुर्ती को प्रपोस कर दिया अब चोकी सुधा उन्हें एक दोस्त से जादा कुछ भी नहीं समस्ती थी इसे लिए उन्होंने तुरंत कोई फैसला ना लेकर उनसे थोड़ा वक्त मागा और फिर घर जाकर उन्होंने यह प्रपोजल वाली बात अपने पैरेंट्स को बता दी जिसके बाद से सुधा मुर्त के पिता ने अपनी बेटी से कहा कि जो आदमी पहली ही मुलाकात में टाइम पर न पहुँच पाए वो भला तुम्हारा ख्याल कैसे रख पाएगा और यह कहकर उन्होंने नारायन मुर्ती को उसी समय ही रिजेक्ट कर दिया हाला कि इतना सब कुछ होते होते अब सुधा मु लोगों में शुमार किये जाने वाले नारायन मुर्ती के पास उस समय अपनी गल्फ्रेंड को फिल्म दिखाने तक के पैसे नहीं हुआ करते थे और वे हमेशा सुधा से पैसे उधार लेकर ही उन्हें डेट पर लेकर जाया करते थे हाला कि आखिरकार साल 1977 में जब नारायन मुर्ती को एक कमपनी में जनरल मैनेजर की जौब हासिल हुई तब जाकर सुधा मुर्ती के पिता इन दोनों की शादी के लिए माने जिसके बाद से अगले साल यानि कि 1978 में इन्होंने शादी कर ली दोस्तों बॉलिवुट के सबसे मजह हुए अक्टर्स में शुमार किये जाने वाले पंकच त्रिपाठी जिस तरह से स्क्रीन पर रोमांस करते हुए नजर आते हैं ठीक उसी तरह उनकी और उनकी पतनी मिरुदला की लव स्टोरी भी किसी फिल्म की कहानी से कम नहीं है दरसल पंकच त्रिपाठी ने मिरुदला को पहली बार उस समय देखा था जब वो 9th क्लास में थी और इस पहली ही नजर में उन्हें मिरुदला से प्यार हो गया था असल में पंकज की बहन की शादी उनकी पत्नी मृधला के बड़े भाई से होई थी और इसी शादी के दोरान ही उन्हेंने मृधला को फस्स टैम देखा इसके बाद से पहले इन दोनों की बीच में दोस्ती शुरू हुई और फिर कुछ दिनों में ही यह दोस्ती प्यार में बदल गई पंकज हर 6 महिने में एक बार अपनी बहन से मिलने उसके घर जाते थे और इसी दोरान उनकी मुलाकात मृदला से हो पाती थी अब वो जमाना वटसप पर चैट करने वाला तो था नहीं इसे लिए पंकज और मृदला एक दूसरे को लवलेटर लिखा करते थे और चुकि ब्रामर लोगों में एक ही परिवार की अंदर दो शादियां नहीं की जाती हैं इसे लिए इन दोनों की शादी के लिए भी परिवार के लोग बड़े ही मुश्किल से माने थे और जैसे तैसे करके साल 2004 में इनकी शादी हो पाई थी और दोस्तों पंकज ने एक इंटरव्यू में कहा था कि स्ट्रगल के दिनों में मुझे बहुत ज़्यादा तकलिफे नहीं जहिलनी पड़ी क्योंकि उस समय मेरी पत्नी मृदुला घर के पूरे खर्च को समभालती थी दोस्तों हालाद चाहें कितने ही बुरे क्यों न रहे हूं लेकिन इन दोनों ने एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ा और यही वज़ा है कि आज इनकी जोड़ी को एक आधर्श कपल माना जाता है बहराल आज की इस वीडियो में तो बस इतना ही था लेकिन इस वीडियो के पार्ट टू के लिए आप हमें ऐसे ही कपल्स के सेजेशन कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं आपका बहुत मूले समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद